हेलो फ्रेंड्स, jeena isi ka naam hai YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे Halwai Style kaddu ki sabji। ना इसमें लहसुन है ना है प्याज, फिर भी खाने में लगती है बड़ी स्वाद। तो आइए ये टेस्टी सी सब्जी बनाना शुरू करते हैं। मैंने 500 ग्राम कद्दू लिया है। अब इसको दो भागों में काट लेंगे। तो लीजिए, मैंने कद्दू को दो भागों में काट लिया है और इसके छिलकों को हम नहीं उतारेंगे क्योंकि हलवाई भी छिलके सहित ही kaddu ki sabji बनाते हैं और ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। अब इसके जो बीच वाला हिस्सा है, बीज वाला, इसको हम अच्छे से काट के साफ़ कर लेंगे। तो कद्दू के बीज का हिस्सा है अच्छे से हमने साफ़ कर लिया है और अब इसके हम छोटे-छोटे पीस काटेंगे। ज़्यादा छोटे पीस हम नहीं करेंगे, मतलब मीडियम ही रखें। ज़्यादा छोटे करेंगे तो जो कद्दू है वो घुट जाएगा और खाने में इतना टेस्टी नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें थोड़े से बड़े ही पीस रखने हैं, जिससे कि जो पीस हैं वो बिल्कुल ऐसे ही बने रहें। मैंने कद्दू को मीडियम साइज़ के पीसों में कट कर लिया है। आप अपनी मर्ज़ी से इसके पीस बड़े या छोटे कर सकते हैं। तो लीजिए, हमारा कद्दू कट के तैयार हो चुका है। अब इसको हम पानी में डालकर अच्छे से वॉश करेंगे। तो लीजिए, हमने कद्दू को पानी में डाल लिया है और इसको अच्छे से वॉश करना है ताकि जो इसके ऊपर मट्टी है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। और इसके बीच में थोड़ा सा चिपचिपापन भी होता है, जो बीज वाला पार्ट है उसको भी अच्छे से वॉश करेंगे। कढ़ाई में 2 से 3 मग पानी डालेंगे और इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे। अब इसमें हम कद्दू डाल के कद्दू को अच्छे से बॉईल करेंगे जब तक हमारा कद्दू पक ना जाए। कद्दू को बॉईल होते हुए 10 मिनट हो गए हैं। चलिए अब हम कद्दू को एक बार चेक कर लेते हैं कि कद्दू हमारा पका है या, या नहीं। अब हम एक चाकू से या किसी चम्मच से कद्दू को चेक करेंगे। देखिए, कद्दू हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल के ट्रांसफ़र कर लेंगे। कद्दू को एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसके हम तड़के की तैयारी करते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। मसालों में हमने methi Dana, jeera, kalonji और Rai का इस्तेमाल किया है और आप चाहें तो सौंफ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सौंफ भी sitafal में खाने में बहुत ही स्वाद लगती है, लेकिन मुझे कम पसंद है तो इसलिए मैंने नहीं डाली है। अब इसमें हम 2 सूखी लाल मिर्चें और 2 से 3 कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इन सभी मसालों को हम तेल में अच्छे से भुनने देंगे।
मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें हम दो से तीन काटे हुए टमाटर डालेंगे। अगर आपको खट्टा खाना सीताफल पसंद है तो आप इसमें एक दो एक्स्ट्रा टमाटर भी डाल सकते हैं। अब हम टमाटरों को पकने के लिए छोड़ देंगे और इस पर एक ढक्कन कवर कर देंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छे से पक जाएं। टमाटरों को पकते हुए थोड़ी देर हो चुकी है। चलिए अब हम टमाटर को चेक कर लेते हैं। देखिए टमाटर हमारे काफ़ी हद तक पक चुके हैं, लेकिन अभी भी इनको थोड़ा सा पकाना बाकी है। लेकिन अब इसमें हम मसाले डालेंगे। मसालों में सबसे पहले हम आधा चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच Haldi powder, आधा चम्मच Garam masala और इन सभी मसालों को हम टमाटर में अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन सभी मसालों को हम थोड़ी देर अच्छे से पकने देंगे। लेकिन इसमें हम सबसे पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अब एक ढक्कन से कवर कर देंगे, थोड़ी देर अच्छे से पकने देंगे। टमाटरों को पकते हुए थोड़ी देर हो चुकी है। अब इन्हें हम चेक कर लेते हैं कि टमाटर पके हैं या नहीं। देखिए हमारे टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। ये बहुत ही आसानी से मैश हो रहे हैं दबाने पर और इनमें मसाला भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। जो कद्दू हमने बॉईल करके रखा है अब वो हम इसमें डाल देंगे और इसको कलछी से चलाते हुए हम मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे। कद्दू को चलाते हुए मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो मसाला है कद्दू में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको हम ढक्कन से कवर कर देंगे और जो इसका सिर्फ एक्स्ट्रा पानी है ना, सिर्फ उसे जलाना है, क्योंकि कद्दू तो हमने पहले से ही पका रखा है। सिर्फ एक्स्ट्रा पानी को हम जलाएंगे और बीच-बीच में हम इसको चेक करते रहेंगे कि कद्दू का पानी जला है या नहीं। देखिए इसमें अभी पानी है तो इसलिए एक बार हम इसको और कवर कर देंगे ढक्कन से। तब तक इसका पानी जलेगा, तब तक हम पराठों की तैयारी कर लेते हैं चल के। पराठे बनाने के लिए हमने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, आधा चम्मच नमक। अजवाइन और नमक को हम अच्छे से आटे में मिक्स कर देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। अगर पानी की ज़रूरत लगेगी तो हम बाद में पानी का और इस्तेमाल करेंगे, लेकिन हमें आटे का एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है जिससे कि हमारे पराठे काफ़ी सॉफ्ट बने और खाने में टेस्टी लगें।
आटे का एक सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लिया है। चलिए इसके अब हम पराठे बनाना शुरू करते हैं। पराठा बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक लोई काटी है और लोई आप अपने हिसाब से बड़ी या छोटी कर सकते हैं। अब हम चकले पे थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और लोई को दोनों तरफ से प्रेस करेंगे और इसका पराठा बनाना शुरू करते हैं बेल के। पराठा हमारा बन चुका है। चलिए इसे तवे पे डालकर सेकना शुरू करते हैं। पराठा हमारा एक तरफ से हल्का हल्का सा सिक चुका है। अब इसको हम पलट देंगे और पराठे पे हम ऑयल डालेंगे और ऑयल को चारों तरफ अच्छे से लगा देंगे पराठे पे। अब फिर से हम कलछी की सहायता से पराठे को पलटेंगे और दूसरी तरफ भी ऑयल अच्छे से लगा देंगे। कलछी की सहायता से पराठे को चारों तरफ से अच्छे से सेकेंगे ताकि पराठा कहीं से कच्चा ना रहे। अब इसको हम पलट के दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लेंगे। अगर पराठे हमारे अच्छे से सिके होंगे तो खाने में अच्छे लगेंगे, टेस्टी लगेंगे। तो लीजिए हमारा गर्मा गर्म पराठा बनके तैयार हो चुका है। इसी तरीके से हमने सभी पराठे बना के तैयार कर लिए हैं। चलिए अब हम kaddu ki sabji को चेक कर लेते हैं। kaddu ki sabji में जो एक्स्ट्रा पानी था वो बिल्कुल अच्छे से सूख चुका है और हमारे कद्दू के पीस भी बिल्कुल वैसे के वैसे ही हैं जैसे हमने डाले थे। तो लीजिए हमारी गर्मा गर्म Halwai Style kaddu ki sabji बनके तैयार हो चुकी है। आप इसे गर्मा गर्म पराठों के साथ में या पूड़ी के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और kaddu ki sabji सबसे ज़्यादा पूड़ी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे channel को सब्सक्राइब कीजिए और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Bye guys.